नमस्कर दोस्तों मीत सीरियल काने वाला एपिसोड आप लोगों के जिद देखने को मिलता हुआ नजराने वाला है क्योंकि दौस्तों यहां पर सुमेथ और इस लोग प्लानिंग कर रहे हैं कि किसी भी तरीका से यहां से निकला जाए क्योंकि दोस्तों इस समय जो समारो हो रहा है इस समारो में लगातार पुलिस इस समय करती हुई नजरा रही कि इस लोग को ढूंडो क्योंकि इस लोग का इंकाउंटर के आदेश हो चुके हैं क्योंकि उस पर जुटा केस लगा है कि वो इंडिया का जासूस है आप लोग जान कि कहानी एक नहीं वलकी समय कई माईनों में बेहत जादा खास और बेहत जादा अलग देखने को मिल रही है आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि हाँ पर हार मानने वाला है ही नहीं इस समय क्योंकि आयुष ने बोल दिया है कि हां से मुझे किसी भी तरीका से निकाल दो और सुमित ने बोल दिया है कि हम यहां से दुब का चोरी ही निकल सकते हैं क्योंकि सभी जिगे फोर्स तैनाथ है क्योंकि इस समारों में भी फोर्स देनात हैं और जिन लोगों को इस लोग की बज़े से दिक्कत हो रही थी क्योंकि इस लोग को मारने के लिए कुछ भी कर रहे थे जिनको सरगुन ने पैसे दिये थे वो भी लगातार इस लोग को मारने की कोशिस कर रहे हैं दोस्तों आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि इस समय रौनक और नजर आएगा इस समय सुमित को सुमित बोलती हुई नजर आने वाली है कि यहाँ पर रौनक क्या कर रहा है और रौनक वाके में उन पाकिस्तानी पुलिस वालों के साथ ही नजर आएगा क्योंकि सबसे बड़ा गद्दार तो इस समय रौनक और रौनक की मा सगुन ही है जो लगातार इस लोग को मारने के लिए धनी लंबी साजिस रस्त वे नजर आ रहे थे कि एप के लाए नजर दीदिए था रौनक अड़ निए श्यासी वेधाए लौनक के लेगा अाख और से बड़ा आएगागा ये है ट्रौनक के अंवर इंबा रवान गवेधा जाने गवेधाई मेंबी तौनक के व्लौनक पर बशेगा पूनक के रहे जार दौनक के ब़ौ